ये देखिए, ऐसा जो निराई गुड़ाई का एक यंत्र होता है, छोटा पुराने ज़माने से जो चलता आ रहा है, तूरा बोलते हैं हमारे यहाँ, फ्लावरिंग स्टेज आप इसको बोल सकते हो। और यहाँ पे मकई यहाँ से निकल रही है, देख सकते ये बनती है। यहाँ पे भी ये एक है, दो है। आपको पूरी मक्का जो है एक रो में एक लाइन में दिखेगी। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, आपको सीधा सीधा दिख रहा हो। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो है दो तीन साल से हमारे भारत देश में जो परेशान कर रहा है वो है अमेरिकन फॉल आर्मी वर्म। हमें जितना हो सके इस फसल को जो है कम बजट में कम खाद में ग्रो करना है। जब आप दोस्तों ये लगाते हैं ना तो आपको बीज प्रक्रिया करना बहुत ज़्यादा अहम होता है। तो दूसरा जो होता है स्वीट कॉर्न होता है, जो कि मीठा होता है, हिल स्टेशन में वो बिकता है। तो ये जो ना पूरा फसल को आपको तहस नहस कर देगी, यहीं ऊपर से पत्तियां खा लेगी, देखिए खा लिया इसका। ये फसल निकल जाने के बाद काफ़ी लोगों का समझ होता है कि ये मकई जो है ज़मीन के अंदर का पूरा खाद खींच लेती है। अब आपके मन में सवाल होगा कि एक एकड़ में इसका उत्पादन कितना निकलता है। पशुओं के लिए चारा, पोल्ट्री फार्मिंग में फीड, मनुष्य के लिए खाने में इस्तेमाल, ऐसी कौन सी फसल है? ये है मक्का। तो दोस्तों मकई के बारे में अगर बात करें तो बहुत सारे जगह पे इस्तेमाल किया जाता है, अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। मक्का एक भारत की जो है बहुत ही अहम फसल है, तो इस बारे में क्यों ना डिटेल में बात की जाए। आज हम मक्के के बारे में A to Z बात करने वाले हैं दोस्तों, कुछ भी नहीं रखेंगे। यहाँ पे अलग-अलग प्लॉट्स हैं, ये वाला छोटा वाला प्लॉट्स है, उधर बड़ा प्लॉट है, ये वाला प्लॉट है। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप लगभग आठ एकड़ का मकई के प्लॉट हैं, अलग-अलग प्लॉट हैं। दोस्तों मकई जो फसल है ना, ये इसका उगम जो है मेक्सिको, यहाँ से शुरुआत हुई है। उसके बाद फिर धीरे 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 बढ़ के ये पूरे दुनिया भर में फैल गए। उसके बाद ये मकई फसल जो है भारत का नंबर जो है चौथे स्थान पे आता है दुनिया में, और उत्पादकता में सातवें स्थान पे आता है। ये उत्पादकता मतलब क्या है, एक एकड़ में उत्पादकता कितनी आती है, तो उसमें हम सातवें नंबर पे आते हैं। ये एक दोस्तों सोचने वाली बात है, क्योंकि हमारे यहाँ का जो एरिया है वो मक्के में काफ़ी बड़ा है, लेकिन हमारे यहाँ उत्पादकता वो बहुत कम है बाकी के मुकाबले। और कई सारे कंट्रीज़ हैं जो टॉप में है, जैसे कि अमेरिका है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मक्के का उत्पादन लिया जाता है, और कई सारे कंट्रीज़ है जहाँ पे मक्के का उत्पादन लिया जाता है। उसके बाद हम चौथे नंबर पे आते हैं दोस्तों। अब अगर बात करें हमारे भारत देश में अगर मक्की के उत्पादन की, सबसे ज़्यादा मक्के का उत्पादन जो होता है मध्य प्रदेश और कर्नाटक, यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया का पंद्रह पंद्रह प्रतिशत जो है उत्पादन लिया जाता है। उसके बाद आठ प्रतिशत महाराष्ट्र में, बाकी का बचा हुआ यूपी में, गुजरात में, राजस्थान में, ऐसे थोड़ा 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 हर जगह पे उत्पादन लिया जाता है। अगर इसका इस्तेमाल की बात की जाए तो सबसे बड़ा इस, इसका इस्तेमाल जो है पोल्ट्री फार्मिंग में फीड के लिए किया जाता है, सैंतालीस प्रतिशत जो है। तेरह प्रतिशत जो है मनुष्य के खाने के लिए किया जाता है। इसे अलग अलग तरीके पे बहुत ज़्यादा जगह पे इस्तेमाल जाता है। और सबसे खास जो है आपके पास अगर पशुधन है, पशुपालन करते हैं तो वहाँ पे मकई का जो है हरे चारे में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसका साइलेज किया जाता है, जिसको मुर्घास हम लोग बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर इंडिया का क्षेत्र देखा जाए, मक्के का क्षेत्र, तो दोस्तों भारत में जो है 9.2 मिलियन हेक्टर में जो है मक्के की फसल ली जाती है। उसमें उत्पादन देखा जाए तो 27.8 मीट्रिक टन इसका उत्पादन लिया जाता है। अब अगर इस फसल के वातावरण की बात करें तो देखिए ये फसल जो है खरीफ के सीज़न में ज़्यादा ली जाती है। लगभग जो है तिरासी प्रतिशत जो है खरीफ में ली जाती है और बाकी की बचा सत्रह प्रतिशत जो है वो रबी के सीज़न में ली जाती है। तो आप सोच सकते हैं इसको कैसा वातावरण चाहिए। सत्रह से छब्बीस डिग्री तक इसको ज़्यादातर टेम्परेचर लगता है, उस टेम्परेचर में फसल अच्छी आती है और साठ से एक सौ दस मिलीमीटर जो है बारिश जहाँ पे होती है वहाँ पे इसको आप अच्छे तरीके से ले सकते हैं। ये तो हो गई हवामान की बात। अब दोस्तों ज़मीन कैसी होनी चाहिए। अब यहाँ पे जो खेती है देख सकते हैं, यहाँ पे एक दो तीन चार एकड़ का पट्टा है, उस साइड में चार एकड़ आठ एकड़ जो है पूरी जो है रेड सॉइल है। मक्के को जो है पानी नहीं पकड़ना चाहिए, सबसे अहम बात जो है। और मक्के को खाद बहुत लगता है, तो ज़मीन जो है वो बहुत ही अच्छी चाहिए। ज़मीन का पीएच जो है दोस्तों साढ़े छः से साढ़े सात तक चल जाता है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ना तो ज़्यादा कम होना चाहिए। मक्के की ग्रोथ वहाँ पे रुक जाती है और मक्के को ठंड ज़्यादा पसंद नहीं है, सबसे अहम बात यह है, ग्रोथ रुक जाती है ठंड में। और सॉइल जो है ऐसी भुरभुरी सॉइल रहनी चाहिए ताकि आप मक्के को जो है अलग-अलग तरीके से अच्छे से उसको ग्रो कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं मक्के में पूर्व मशागत, यानी कि मक्का लगाने से पहले ज़मीन को कैसे तैयार करना चाहिए। सबसे ज़रूरी बात यह होता है कि मक्के के फसल में फॉल आर्मीवर्म बहुत लगता है। अगर आपने एक बार मक्का लगाई है, अगर दूसरे बार फिर लगा रहे हैं अगर बाई चांस, या तीसरे बीच में कोई फसल लगा के फिर लगा रहे हैं, तो आपको क्या करना पड़ता है कि आपको ज़मीन को जो है डेप्थ में ज़्यादा प्लाव चलाना पड़ता है, क्योंकि फॉल आर्मीवर्म जो होता है उसकी जो कोशावस्था में जो कीड़े होते हैं वो ज़मीन के अंदर रह जाते हैं। तो हमें डेप्थ में प्लाव चलाना है काफ़ी, एक फीट तक के आसपास मिट्टी को ऊपर ले लेना है और उसमें धूप काफ़ी लगने देना है, तब वो ज़मीन जो है एकदम भुरभुरी हो जाएगी और अच्छी हो जाएगी, आपके फसल में आगे चल के ग्रोथ अच्छी होगी। तो सोलराइजेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप मक्के को प्लाव चलाने के बाद उसके बाद हमें क्या करना है कि रोटर चला देना है, ज़मीन को पूरे तरीके से भुरभुरा बनाना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये फसल में यही चीज़ किया गया है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पे ग्रो अभी हो रही है।
तो वैसे भी ज़मीन बनाते हैं तब आपको ज़्यादा मेजर कुछ इसमें करना नहीं है, बस प्लाव और रोटर ये दो चीज़ चला के और उसके बाद आपको जो आप खाद डालने वाले हैं ज़मीन का, का मतलब ऑर्गेनिक रेशो बढ़ाने के लिए वहाँ पे आप वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं या तो गोबर का खाद डाल सकते हैं। दोनों में से आप कोई भी खाद डाल दीजिए उसी टाइम पे, ताकि रोटर मारते समय मिक्स हो जाएगा। तो बस आपको ज़मीन तैयार करने में इतना ही करना है। दोस्तों अगर मक्के के प्लांटेशन के बारे में अगर बात की जाए तो इसमें दो तीन तरीके से प्लांटेशन होता है। इसका क्या होता है कि एक ब्रॉडकास्टिंग जो पुराने तरीके से आता है, मक्के को सीधा तसले में लेके सीधा फेंक दिया जाता है, उसके साथ कुछ खाद आपको डीएपी या तो दस छब्बीस छब्बीस लेना हो तो मिक्स करके ऐसे फेंक दिया जाता है। उसके बाद दूसरा तरीका जो क्या होता है कि डिबलिंग, यानी कि हाथ से लगाया जाता है, ऐसे मक्का लिया जाता है, एक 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 लगाया जाता है। और तीसरा क्या होता है कि ट्रैक्टर से जो है सीड ड्रिलिंग मशीन आती है उससे किया जाता है, जो कि यहाँ पे किया गया है। आपको पूरी मक्का जो है एक रो में एक लाइन में दिखेगी, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आपको सीधा सीधा दिख रहा हो, तो ये ट्रैक्टर से की गई है। ऐसे तीन तरीके से की जाती है। रब्बी के सीजन में दोस्तों इक्कीस जून से लेके पंद्रह जुलाई तक की जाती है। अक्टूबर के सीजन में जो है इक्कीस अक्टूबर से पंद्रह नवंबर तक की जाती है। और गर्मियों में जो लगाई जाती है वो पशुओं के लिए चारा के लिए लगाई जाती है। ऐसे दो तीन तरीके से मक्का हमारे भारत देश में लगाई जाती है। अगर आपको एक एकड़ में ऐसे मक्का लगाना है, अगर आप डिबलिंग कर रहे हैं तो छः से सात किलो या मैक्सिमम दस किलो, जितना आप डिस्टेंस ले रहे हैं उतने हिसाब से लगेगा। अगर आप चारे के लिए लगा रहे हैं और आप ऐसे घना लगा रहे हैं तो आपको कम से कम 10 से 15 किलो के आसपास लगेगा। और दोस्तों अगर इसमें वैरायटी की बात करें तो ढेर सारे वैरायटी आती है। कम से कम जो दिन में आती है 80 से 90 दिन में जो वैरायटी आती है संकरित, जिसको हमारे हमारे यहाँ हाइब्रिड बोला जाता है, वो विवेक नाइन, विवेक इक्कीस, विवेक सत्ताईस, विवेक क्यू पी सेवन ऐसे, उसके बाद सम्मिश्र कंपोजिट, विवेक संकुल, ऐसे बहुत सारे आती है। और कम दिनों में यानी कि 90 से 100 दिन में पक्व होने वाली हाइब्रिड वैरायटी जो है दोस्तों J H three four five nine Pusa hybrid one, ऐसे अलग अलग आती है। उसके बाद पंचगंगा प्रकाश, उसके बाद आपको अगर उत्पादन लेना है तो मैंने एक लगाई थी सिजेंटा की डिकैल्व, वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से आती है। और कई सारे हाइब्रिड वैरायटियाँ है दोस्तों, बहुत सारे, वो अलग अलग तरीके से अलग अलग एरिया में अलग अलग एटमॉस्फेयर के हिसाब से लगाई जाती हैं। जब आप दोस्तों ये लगाते हैं ना तो आपको बीज प्रक्रिया करना बहुत ज़्यादा अहम होता है। तो बीज प्रक्रिया में आप थीरम, कैप्टन, मैनकोजेब एक डेढ़ एक डेढ़ ग्राम के हिसाब से तीनों में से कोई भी दवा मिलेगी। आपकी मकई अगर दस किलो है तो आप सीधा आ, मेरे हिसाब से एक किलो में एक ग्राम के हिसाब से दस ग्राम सीधा थीरम लीजिए या मैनकोजेब लीजिए या कार्बेंडाजिम लीजिए, हल्का हल्का पानी छिट्टा मार दीजिए मकई के ऊपर और उसमें पूरा जो है मिक्स कर दीजिए उस मकई में, ताकि क्या होगा कि फफूंद जो है वो नहीं लगेगा आप मक्का लगाने के बाद, मक्का अच्छी उगेगी। तो ये बीज प्रक्रिया आप ज़रूर कीजिएगा। और इसमें नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है इस फसल में, तो अगर एजोटाबैक्टर लगा के भी आप गुड़ के पानी में एजोटाबैक्टर मिक्स करके थोड़ा थोड़ा छिड़क के आप मक्का लगा देंगे, थोड़ा सा मक्का छाँव में रख के फिर, तो एजोटाबैक्टर की वजह से जो है ग्रोथ वो बहुत ही अच्छी होगी। तो ये बीज प्रक्रिया आप ज़रूर कीजिएगा मक्के के फसल में। अब देखिए मक्के के प्रकार कितने होते हैं, तो पहला जो होता है हमारे फीड के लिए, पोल्ट्री फीड या चारे के लिए, जो कि ये लगाई जाती है। दूसरा जो होता है स्वीट कॉर्न होता है, जो कि मीठा होता है, हिल स्टेशन में वो बिकता है, उसकी मांग ज़्यादा। तीसरा जो होता है baby corn होता है, वो खाने के लिए और प्रोसेसिंग के लिए दोनों चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये तीन प्रकार होते हैं दोस्तों।
अगर आप हिली एरिया के आसपास कहीं पे हैं जो कि आप मार्केटिंग अच्छा कर सकते हैं तो स्वीट कॉर्न ज़रूर लगा सकते हैं। स्वीट कॉर्न तोड़ के उसका चारा भी आप पशुओं के लिए डाल सकते हैं। baby corn भी वही हाल है। और बचा हुआ एक पहला प्रकार जो है हमारा, ये जो हम उत्पादन के लिए लेते हैं, ये फीड के लिए और मनुष्य खाने के लिए दोनों के लिए इस्तेमाल होता है तो ये भी आप लगा सकते हो। यही तो तीन प्रकार आपके अनुसार आप चूज़ कीजिए और लगाइएगा। अब सबसे अहम जो है वाटर मैनेजमेंट। देखिए, इसको लगाने के बाद तुरंत पानी देना पड़ता है। एक प्रकार ये है, आपके पास ड्रिप इरिगेशन नहीं है तो ऐसा वाफा बना के इससे आप पानी दे सकते हैं। साइड से एक नाली बना के, मेड़ बना के, छोटे छोटे ट्रैक्टर से ही बन जाता है साइड में एक लकड़ी लगा के। दूसरा जो है ड्रिप इरिगेशन जो कि यहाँ पे रखी है, वहाँ पे वो देख सकते हैं। ड्रिप इरिगेशन आप इसमें लगा देंगे सीधा ऊपर से ही, बिना बेड बनाए तो भी चल जाएगा। अगर बेड बना के बेड के ऊपर लगाते हैं तो जड़ें अच्छी रहेंगी, पकड़ अच्छी रहेगी, तो बेड पे भी अच्छी आ सकती है। हर आठ से दस दिन में इसको एक बार पानी देना है, मॉइस्चर के अनुसार आपको पानी देना है। अगर ऐसे सूखने वाली ज़मीन है तो पाँचवें छठवें दिन आपको पानी देना पड़ेगा। मक्के को पानी बहुत लगता है क्योंकि तभी मक्का जो है अच्छे तरीके से ग्रो करती है। और जब मैं मक्का निकलने लगता है, पूरा ऊपर से जो फूल निकलता है, तो उस टाइम पे भी पानी आपको अहम ज़रूरी है। सबसे महत्वपूर्ण मक्के में कीट नियंत्रण होता है। अगर वो नहीं हुआ ना तो मक्का आपको चारे के लिए हाथ में लगेगी, ना तो उत्पादन के लिए हाथ में लगेगी, आधे अधूरी आपकी मक्का खराब हो जाएगी। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो है दो तीन साल से हमारे भारत देश में जो परेशान कर रहा है वो है अमेरिकन फॉल आर्मी वर्म, यानी कि हमारे यहाँ लश्करी आलू जिसको बोलते हैं, एक सुंडी होती है जो फसल में यहाँ पे आती है, उसके पतंग होते हैं, वो पतंग आपके प्लॉट में आते हैं, अंडा डालते हैं और चले जाते हैं। और उसके बाद ये देखिए इस टाइप की ये आर्मी वर्म होता है, ये देख सकते हैं, ये सुंडी है ना, ये सीधा ही यहाँ पे अंदर पोंगे में घुस जाती है, इसके अंदर ऊपर से ही। ये देखिए, अगर ये मैं खोलूँ तो इसमें बहुत ज़्यादा प्रकोप है इसका, ये देखिए, ये देखिए, तो ये जो ना पूरा फसल को आपको तहस नहस कर देगी, यहीं ऊपर से पत्तियाँ खा लेगी, देखिए खा लिया, इसका मल पूरा यहाँ पे गिरा है, ऐसे आपको फसल में नुकसान पहुँचा देगी। इसका नियंत्रण जो है आपको शुरुआती फेज़ में बहुत करना है। यहाँ पे थोड़ा नियंत्रण कम हुआ है तो फसल बहुत ही ख़राब हो रही है। आपको करना क्या है कि लिंडन पाउडर आता है, वो एक एकड़ में आपको 810 किलो लेके डस्टिंग कर देना है। उसके बाद कार्बोरिल चार परसेंट वाला आता है, उसको भी दानेदार स्वरूप में पहले प्लॉट में फेंक देना है। उसके बाद आपको सबसे महत्वपूर्ण प्लॉट लगाने के बाद, उग जाने के बाद तुरंत फेरामोन ट्रैप लगा देने हैं पूरे एक एकड़ में पाँच से छः फेरामोन ट्रैप, साठ सत्तर रुपये का आते हैं। उसमें ल्यूसिन ल्यूअर नाम के या हेली ल्यूअर ऐसा नाम के एक ल्यूअर आता है जो कि मेल पतंग को अट्रैक्ट करता है और उसमें फंस जाते हैं। अगर मेल फंस गए तो उनका मेटिंग नहीं होगा और यहाँ पे अंडे वो फीमेल अंडे नहीं डालेंगे और सुंडी नहीं बढ़ेगी, वहाँ पे पतंग ट्रैप हो जाएगी और वो पतंग आप मार दीजिएगा बाद में। ये एक बहुत ही बढ़िया तरीका है उसका प्रकोप कम करने का, हंड्रेड परसेंट तो ख़त्म नहीं होगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, पहले स्टेज में इमामेक्टिन बेंजोएट जो है सौ लीटर पानी में आप चालीस ग्राम इस्तेमाल करके छिड़काव कर सकते हैं। स्पिनोसाइड दवा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं सौ लीटर पानी में पच्चीस से तीस एम एल लेके। तो इस तरीके से आप उसका कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन आपको जो भी करना है वो प्रिवेंटिव करना है, नहीं तो ये फॉल आर्मी में आपकी पूरी फसल जो है तहस नहस हंड्रेड परसेंट कर देगी। इसके बाद इसमें डाउनी मिल्ड्यू एक आता है, वो पूरा ब्लाइट और डाउनी मिल्ड्यू ये पूरा पत्ते को ख़राब कर देता है, जैसे मेरे फसल में आया था। उसके लिए आपको क्या करना है कि पहले स्टेज में आपको कार्बनडिज्म मैनकोजेब का स्प्रे लेना है, डेढ़ ग्राम दो ग्राम के हिसाब से। जब फसल इतनी पच्चीस एक महीने डेढ़ महीने के आसपास हो जाती है, बारिश का मौसम है तो उस टाइम पे लेके, तो इस तरीके से आपको रोग और कीट नियंत्रण का मक्के के फसल में मैनेजमेंट करना है। अब दोस्तों मक्के के फसल में खरपतवार का नियंत्रण कैसे करना होता है। देखिए, जब हम फसल को लगा देते हैं, फसल जब 10 से 15 दिन की उग जाती है, उस टाइम पे हम क्या कर सकते हैं कि लॉडिस और फूस्ट नाम की एक दवा आती है, उसका छिड़काव कर सकते हैं, अट्राजिन जिसमें कंटेंट होता है, जिससे आपको फसल को कुछ नहीं होगा, सारे प्रकार के खरपतवार खत्म हो जाएगी। अगर आप खरपतवार नाशक नहीं मारना चाहते तो ये देखिए, ऐसा जो निराई गुड़ाई का एक यंत्र होता है छोटा, पुराने ज़माने से जो चलता आ रहा है, इसको ऐसे खींच के जो है पूरा खरपतवार आप निकाल सकते हैं। ये देखिए, हमारे यहाँ तो कई इलाकों में ऐसा ऐसे किया जाता है। इससे क्या होता है कि मक्के के नीचे जो है सपोर्ट भी मिल जाता है मक्के को और खरपतवार भी निकल जाता है, दोनों काम यहाँ पे एक साथ में हो जाता है। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं। या कोई मशीन्स आती हैं, छोटे छोटे पावर टिलर्स जो है छः इंच नौ इंच में बैठ जाते हैं, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और तरह तरह के से जो है आप खरपतवार का नियंत्रण कर सकते हैं। दोस्तों अभी मेरे राइट साइड में ये प्लॉट देख सकते हैं, लगभग ढाई महीने का है, यानी पचहत्तर दिन के आसपास हो चुका है और ये चारे के लिए की गई फसल है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरा जो है यहाँ पे गाय भैंस के लिए पूरा मकई यहाँ पे ग्रो की गई है, बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो हुई है। तो आप लोग भी ऐसे कर सकते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण इसमें क्या होता है, वो खाद का नियोजन। देखिए, जब भी आप मक्के की फसल लगाते हैं तो याद रखिए कि मक्के की फसल को जो है खाद बहुत लगता है, क्योंकि खाद बहुत खींचती है मक्के की फसल। अभी इस फसल में देख सकते हैं ऊपर ये तूरा बोलते हैं हमारे यहाँ, फ्लावरिंग स्टेज आप इसको बोल सकते हैं। और यहाँ पे मकई यहाँ से निकल रही है, देख सकते हैं ये बनती है, यहाँ पे भी ये एक है दो है, ये देसी वैरायटी है, मैंने इसको पूछा। खाद के बारे में बात करें तो जब हम मक्का लगाते थे उसके पहले हमें एक एकड़ में कम से कम चार ट्रॉली गोबर का खाद चाहिए। लेकिन दोस्तों ये खर्चालू बहुत ज़्यादा हो जाएगा अगर हम चार ट्रॉली गोबर का खाद डालते हैं। उसके जगह पे हम अगर उर्वरक का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि दस छब्बीस छब्बीस हुआ दो बोरी, उसके बाद हम यूरिया एक बोरी इस्तेमाल करते हैं तो भी चल जाएगा। उसके बाद ये हमारी मक्का जो है दस से पंद्रह दिन की हो जाती है, उसके बाद हम ऊपर से स्प्रे ले सकते हैं खाद मैनेजमेंट में, जो नीचे से देना है उससे अच्छा हम उन्नीस उन्नीस का चार ग्राम के हिसाब से स्प्रे कर सकते हैं, बारह इकसठ का एक स्प्रे कर सकते हैं, एक माइक्रोन्यूट्रिएंट का स्प्रे कर सकते हैं, ऐसे दो तीन स्प्रे हम ऊपर से दे सकते हैं। उसके बाद जब हम पानी देते हैं फ्लड इरीगेशन से, उस टाइम से एक दो बार हम यूरिया दे सकते हैं, एक एकड़ में चालीस से पैंतालीस किलो यूरिया के साथ सब हम पंद्रह पंद्रह दे सकते हैं या अट्ठारह छियालीस डी ए पी दे सकते हैं ताकि उसकी ग्रोथ अच्छी हो। तो इस करके हम इसमें पूरा जो है खाद का मैनेजमेंट कर सकते हैं। ज़्यादा हेवीली इस फसल में खाद मैनेजमेंट मत कीजिएगा क्योंकि खर्चा लेवल हमारा जो वो बढ़ जाएगा। हमें जितना हो सके इस फसल को जो है कम बजट में कम खाद में ग्रो करना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
उसके बाद ये फसल निकल जाने के बाद काफ़ी लोगों का समझ होता है कि ये मकई जो है ज़मीन के अंदर का पूरा खाद खींच लेती है। ऐसा नहीं है, जितना उसको ज़रूरत है उतना ही वो खींचता है, ये गलत सोच है। बस मक्का निकलने के बाद दोबारा मक्का मत लगाइए, क्योंकि दो बार खाद खींच लेगा तब कमी हो जाएगी आपकी ज़मीन में। आप एक ही बार लगाएंगे, दूसरे बार फसल बदल देंगे तो वो बेवड़ बहुत अच्छा रहेगा, यानी कि क्रॉप रोटेशन जो है वो बहुत बेहतर रहेगा। अब आपके मन में सवाल होगा कि एक एकड़ में इसका उत्पादन कितना निकलता है, तो देखिए आपके करने के ऊपर है। आप अगर ऐसे चारा के लिए कर रहे हैं तो आप एक गुंठे में हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये तक बेच सकते हैं जब पैंसठ सत्तर दिन की फसल हो जाती है। तो अगर आप चालीस गुंठा यानी कि एक एकड़ ज़मीन में आप हज़ार रुपये प्रति एक गुंठा देते हैं तो साठ से पैंसठ दिन में आपका चालीस हज़ार हो जाएगा चारे के लिए। कमाई की बात इसमें की जाए तो वो है स्वीट काॅर्न। स्वीट काॅर्न यानी कि जो मीठा मकाई आती है, वो जो टूरिस्ट प्लेस पे घाटी में रोड साइड में मिलती है, वो वो एक एकड़ में आपका छः से आठ टन के आसपास निकल जाता है। अगर आठ टन हम मान लें और दस रुपये से किलो हमारा चला जाए तो हमारा उसमें लंबा उत्पादन हो जाता है लगभग अस्सी हज़ार के आसपास। लेकिन स्वीट कॉर्न करने के लिए बेड, मल्चिंग सारा मैनेजमेंट करना पड़ता है, तो उसमें हमारा खर्चा तीस से चालीस हज़ार तक आ जाता है, यानी कि आधा हमारा खर्चा हो जाता है, आधा हमारा बच जाता है साठ पैंसठ दिन सत्तर दिन के आसपास में। तो अगर हम उत्पादन के हिसाब से सोचते हैं कि ज़्यादा उत्पादन निकाल के हम आ, मक्का का बिक्री कर सकते हैं, तो देखिए एक एकड़ में हम मैक्सिमम चालीस कुंटल तक निकाल सकते हैं अगर अच्छा उत्पादन ले तो, बढ़िया सा करे तो। अगर हम उसमें पंद्रह सौ रुपये जो अभी रेट चल रहा है उसके हिसाब से पकड़ ले तो पंद्रह चौक साठ, साठ हो गया दोस्तों, यानी कि साठ हज़ार रुपये की मक्का आपकी एक एकड़ में निकल जाएंगे। साठ हज़ार में आपका बीस से पच्चीस हज़ार खर्चा, तो आपका चालीस हज़ार रुपये के आसपास एक एकड़ में मुनाफा हो जाएगा। अगर आप चार पाँच एकड़ करते हैं तो लाखों में आपका मुनाफा हो सकता है। लेकिन दोस्तों मुझे सबसे अच्छा फ़ायदा ये लग रहा है कि आप चारे के लिए करते हैं तो उसमें आपका रोटेशन जल्दी हो जाएगा। आपको आपको नब्बे से एक सौ बीस दिन रुकने की जरूरत नहीं है, पैंसठ सत्तर दिन में काट देंगे, उसके बाद दोबारा लगा देंगे तो भी चल जाएगा दूसरे खेत में। ऐसे क्रॉप रोटेशन करके रखेंगे तो वही बढ़िया है। तो दोस्तों ये मक्का जो है ना दुनिया भर में मुख्य तीन फसलों में आती है, तो ये सबसे अहम आज की फसल थी जो कि हमने सारा कवर किया इसमें, बुआई से लेके कटाई तक, मार्केटिंग। आपको क्या लगता है इसमें से कौन सी मक्का मतलब हमें करनी चाहिए, चारे के लिए करनी चाहिए, स्वीट कॉर्न मीठा वाला करना चाहिए या हमें उत्पादन के लिए करना चाहिए? कमेंट में आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और स्वीट कॉर्न का, baby corn का अलग स्पेशल हम वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करेंगे। इस वीडियो को दिल खोल के शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।